Alkyl aryl halide, तो इसमें Alkyl हैलाइड क्या होता है, कोई भी आपके पास नॉर्मल हाइड्रोकार्बन होगा उससे एक हाइड्रोजन हटाना है और वहां पे अटैच करा देना है हेलोजन। तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन हटाओगे तो बनेगा ये सी एच थ्री, इसके साथ आप कोई भी हेलोजन लगा दोगे। इस हेलोजन में आप कुछ भी यूज कर सकते हो, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ठीक है। तो जब नॉर्मल हाइड्रोकार्बन में आप हेलोजन लगाओगे तो उसको आपको Alkyl हैलाइड बोलना होता है, ठीक है। और जब आप aryl हैलाइड बोलोगे तो क्या होगा, सेम यही काम आपको करना है बेंजीन रिंग के अंदर। तो जो बेंजीन होता है उसमें जो छह कार्बन होंगे सबके पास एक एक हाइड्रोजन होता है। आपको किसी एक हाइड्रोजन को हटाना है और वहां पे हेलोजन अटैच कर देना है। तो जब यहाँ पे हेलोजन अटैच करोगे तो आपका जो स्ट्रक्चर होगा वो कुछ इस तरीके का आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग aryl हैलाइड बोलेंगे। तो इस चैप्टर में आपको क्या करना है, इसी Alkyl हैलाइड और aryl हैलाइड की प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज को डिस्कस करना है। तो इस प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज को डिस्कस करने से पहले हम लोग अभी Alkyl और aryl halides के करेंगे क्लासिफिकेशन। तो सबसे पहले हम लोग इसका क्लासिफिकेशन चेक कर लेंगे, उसके बाद हम लोग चलेंगे प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज पे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन होगा वो मोनो हैलाइड्स का होगा, ठीक है। और मोनो हैलाइड्स मतलब आप समझ रहे होगे, मोनो मतलब सिंगल होता है, हेलोजन मतलब हैलाइड्स, मतलब ऐसा कोई भी हाइड्रोकार्बन का चेन यहाँ पे हमको डिस्कस करना है जिसके पास हेलोजन केवल एक होना चाहिए, ठीक है। तो दो एग्जाम्पल तो आपको यहाँ पे क्लियर दिख रहे हैं, जिसमें एक को हम लोग बोलते हैं Alkyl हैलाइड। तो Alkyl हैलाइड में क्या हो गया, आपका नॉर्मल हाइड्रोकार्बन का चेन होगा जिसके पास एक हेलोजन प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। तो आप चाहे दो कार्बन की चेन बना लो, तीन की चेन बना लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। हेलोजन आपको मैं फिर बता दूं, यहाँ पे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन में कुछ भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। दूसरा वाला होगा aryl हैलाइड। Aryl हैलाइड अभी आपने डिस्कस किया हुआ है, इसमें आपके पास बेंजीन रिंग के ऊपर डायरेक्ट हेलोजन अटैच होना चाहिए, ठीक है। मतलब जो हेलोजन होगा वो उसी कार्बन पे अटैच होना चाहिए जो कार्बन बेंजीन का पार्ट होगा। अगर इसके अलावा कहीं और होगा तो फिर उसको एराइल आप नहीं बोलोगे, ठीक है। इसमें तीसरा जो आता है उसको हम लोग बोलते हैं विनाइलिक। इसका एग्जाम्पल आपसे पूछा जाता है, याद रखिएगा, विनाइलिक का। तो विनाइलिक में क्या होगा, आपके पास कोई भी हाइड्रोकार्बन की चेन होगी जिसमें डबली बॉन्डेड कार्बन प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। और इसी दोनों डबली बॉन्डेड कार्बन में से किसी कार्बन पे डायरेक्ट अटैच होना चाहिए हेलोजन, तब उसको हम लोग विनाइलिक बोलते हैं। एक बार फिर समझ लीजिए, विनाइलिक क्या होगा, जो दो डबली बॉन्डेड कार्बन होंगे इन्हीं दोनों कार्बन में से किसी कार्बन पे हेलोजन अटैच होना चाहिए, तो इसको हम विनाइलिक बोलेंगे। जैसे C H two double bond C H, यहाँ पे हमने बी आर लिख दिया, तो इसको हम विनाइलिक बोल देंगे क्योंकि डबली बॉन्डेड कार्बन पे ही ब्रोमीन प्रेजेंट है। अगर आपने स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बना दिया, C H three C H double bond C H C H two and C L, इसको आपको विनाइलिक नहीं बोलना है क्योंकि जो कार्बन कंटेनिंग हेलोजन है वो डबली बॉन्डेड नहीं है, ठीक है। इस तरीके से विनाइलिक होता है। इसका अगला पार्ट आपका आता है एलाइलिक। एलाइलिक जिसका एग्जाम्पल हमने यहाँ पे आपको दे दिया है। एलाइलिक का मतलब होता है कि जो आपका हेलोजन कंटेनिंग कार्बन होगा वो डबली बॉन्डेड कार्बन का नेक्स्ट होना चाहिए। मतलब एलाइलिक में क्या होगा, कहीं पे आपके पास डबली बॉन्डेड कार्बन होगा, उसके नेक्स्ट वाले कार्बन पे हेलोजन अटैच होना चाहिए, तब उसको हम लोग एलाइलिक बोलते हैं, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल देख लीजिए, हमने एक यहाँ पे साइक्लिक स्ट्रक्चर बनाया, इसको बेंजीन हम नहीं बोलेंगे क्योंकि ये बेंजीन नहीं है, याद रखिएगा। और यहाँ पे हमने बना दिया एक डबल बॉन्ड, ठीक है। अब अगर आप हेलोजन को अटैच करते हो इसी कार्बन पे, तब इसको क्या बोलोगे, तब इसको आपको बोलना पड़ेगा विनाइलिक। विनाइलिक क्यों बोलना पड़ेगा, क्योंकि जो डबली बॉन्डेड कार्बन है उसी पे आपने डायरेक्ट हेलोजन को अटैच किया हुआ है, ठीक है। और अगर आपने इस हेलोजन को अटैच किया होता इस कार्बन पे, चाहे इस कार्बन पे अटैच कर दो चाहे इस वाले कार्बन पे, ठीक है, तो डबली बॉन्डेड कार्बन के नेक्स्ट कार्बन पे अटैच हो जाता, इसलिए फिर इसको हम लोग नाम क्या देते, एलाइलिक नाम देते। इस तरीके से विनाइलिक और एलाइलिक का डिफरेंस आपको समझ में आना चाहिए। इसी मोनोहैलाइड में एक क्लासिफिकेशन आपका आता है बेंजाइलिक का। तो बेंजाइलिक में क्या होगा, आपके पास बेंजीन रिंग होगा, बेंजीन रिंग के ऊपर हाइड्रोकार्बन की चेन लगी होगी, इसी हाइड्रोकार्बन की चेन से आपको हाइड्रोजन हटा के यहाँ पे हेलोजन लगाना है, ठीक है। तो आपने यहाँ से हाइड्रोजन हटाया तो ये सी एच टू हो गया, यहाँ पे लगा दो हेलोजन, मतलब यहाँ पे जो बेंजाइलिक होगा, इसको बेंजाइलिक बोलते हैं, तो यहाँ पे जो बेंजाइलिक होगा उसमें जो बेंजीन रिंग होगा उसके नेक्स्ट कार्बन पे हेलोजन प्रेजेंट होना चाहिए। चलो इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे हमने एक बेंजीन रिंग बना दिया, इसी से अटैच हमने एक साइक्लिक स्ट्रक्चर और बना दिया और हमने हेलोजन को यहाँ पे अटैच किया हुआ है। अब अगर आपसे पूछ ले कि इसको किस कैटेगरी में हम रखेंगे, तो यहाँ पे देख लीजिए ये बेंजीन रिंग है और बेंजीन वाले कार्बन के ठीक नेक्स्ट कार्बन पे यहाँ पे आपने हेलोजन को अटैच किया हुआ है, इसलिए इसको हम लोग बेंजाइलिक बोल सकते हैं, ठीक है। अब अगर ये बेंजीन रिंग नहीं होता, केवल यहाँ पे डबल बॉन्ड होता एक, तो फिर उसको हम लोग एलाइलिक बोल देते, ठीक है। एलाइलिक नॉर्मल हाइड्रोकार्बन की चेन में आपका आएगा और बेंजीन रिंग आ जाएगा तो उसको बेंजाइलिक बोल देना है। अब चलिए हम लोग कुछ क्लासिफिकेशन यहाँ पे कर लेते हैं डाई हेलाइड्स का, ठीक है। चलो डाई हेलाइड्स पे चलते हैं।
तो अब हम लोग क्लासिफिकेशन करना है डाई हेलाइड्स का। डाई हेलाइड्स मतलब हो गया जिस चेन के अंदर दो हेलोजन प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो इसमें आपकी कैटेगरी आती है कितनी, दो। तो इसमें दो कैटेगरी आती है, जिसमें एक को हम लोग बोलते हैं जेमिनल डाई हेलाइड और एक को बोलते हैं विसिनल डाई हेलाइड। तो जेमिनल और विसिनल का मतलब समझ लीजिए। जेमिनल में क्या होता है, जो दो यहाँ पे हेलोजन होंगे both are present on same carbon, दोनों जो यहाँ पे हेलोजन होंगे उनको सेम कार्बन पे अटैच कराना है। जैसे हमने स्ट्रक्चर बना दिया C H three C H, इसी कार्बन पे हमने दो हेलोजन लगा दिए, तो इसको हम लोग जेमिनल बोल देंगे। और अगर यही दो हेलोजन आपके प्रेजेंट रहेंगे at adjacent carbon, adjacent carbon मतलब दो पास वाले कार्बन के, तो उसको हम लोग विसिनल बोलेंगे। तो कहीं पे दो पास वाले कार्बन पे अगर दो हेलोजन अटैच होते हुए आपको दिख जाए तो उसको फिर आपको विसिनल डाई हेलाइड्स कह देना है। तो यहाँ पे एक ये कार्बन जिसपे हेलोजन प्रेजेंट है और एक उसी का नेक्स्ट कार्बन, इस पे भी हेलोजन प्रेजेंट है, इसलिए इसको विसिनल हम कह सकते हैं। जैसे हमने यहाँ बना दिया सी एच टू और हेलोजन और दूसरा सी एच टू और इस पे हेलोजन, इसको भी हम लोग विसिनल डाई हेलाइड बोलेंगे। अगर आपने आप कोई स्ट्रक्चर बना दिया इस तरीके से, फिर यहाँ पे सी एच टू, फिर C H two C L, अब इसको क्या बोलोगे? ये डाई हेलाइड तो है नो डाउट, क्योंकि दो हेलोजन यहाँ पे प्रेजेंट है, लेकिन अब यहाँ पे दोनों हेलोजन ना तो सेम कार्बन पे हैं और ना ही एडजेसेंट कार्बन पे हैं, इसलिए केवल इसको नॉर्मल डाई हेलाइड बोलना है, ना तो इसको आप विसिनल बोलोगे ना ही इसको जेमिनल बोलोगे, ठीक है। तो ये हो गया डाई हेलाइड का क्लासिफिकेशन। अब आपको आगे पढ़ना है इसका प्रिपरेशन, तो चलिए हम लोग प्रिपरेशन पे चलते हैं। तो इसको प्रिपेयर हम लोग करते हैं सबसे पहले एल्कोहल से। आपको लिखना है फ्रॉम एल्कोहल। तो एल्कोहल से एल्काइल हैलाइड बनाने के आपके पास बहुत सारे रिएक्शंस हैं, तो उन सारे रिएक्शंस को एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे। तो मान लो एक आपके पास यहाँ पे एल्कोहलिक हमने कोई कंपाउंड ले लिया, तो सबसे पहला यहाँ पे रिएक्शन है, इसका रिएक्शन हम लोग कराएंगे एच एक्स के साथ in presence of Z N C L two. H X और Z N C L two का जो कॉम्बिनेशन होता है इसको हम लोग बोलते हैं ल्यूकास रिएजेंट। जब एल्कोहल चैप्टर पढ़ोगे तो आपको वहां पे इसको डिटेल में पढ़ना है। तो जब ल्यूकास रिएजेंट से इसको ट्रीट करते हो तो ये करता क्या है, इसको एल्काइल हैलाइड में कन्वर्ट कर देता है, मतलब O H को हटाएगा और यहाँ पे हेलोजन अटैच कर देगा। आपका जो प्रोडक्ट होगा वो क्या बन जाएगा, आर और एक्स, ठीक है। साथ में यहाँ पे वाटर बाहर हो जाता है। बाई प्रोडक्ट organic chemistry में आपको लिखना नहीं होता, ना तो रिएक्शन बैलेंस करना होता है, लेकिन यहाँ पे बाई प्रोडक्ट मैं आपको बता दे रहा हूँ क्योंकि कभी कभी प्रॉब्लम में आपसे पूछ लेता है बाई प्रोडक्ट। और अभी नीट का जो पेपर हुआ है उसमें भी एक रिएक्शन यहीं से आया हुआ है जिसका वो बाई प्रोडक्ट पूछा हुआ है, तो आपको बाई प्रोडक्ट याद रखना चाहिए। दूसरा, अब इसी एल्कोहल का रिएक्शन हम लोग कराएंगे पी एक्स थ्री के साथ। अब जो यहाँ पे X है वहां पे क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन कुछ भी आप यूज कर सकते हो। तो आप यहाँ पे पी सी एल थ्री लिखना चाहो तो लिख सकते हो, ठीक है। तो जब पी सी एल थ्री से रिएक्शन कराते हो तो आपको इसके साथ इसका तीन मॉलिक्यूल यूज करना होता है, और आप यहाँ पे OH को हटा के एक हेलोजन लगा दोगे तो बन जाएगा तीन मॉलिक्यूल are x, मतलब आर सी एल प्लस। अब यहाँ पे एक P हो गया और तीन यहाँ से OH निकलेंगे, तो तीन OH और एक P मिलके बना लेते हैं H three P O three. तो इस तरीके से आपको एक मिल जाएगा फास्फोरिक एसिड। सेम ऐसे ही जहां पे पी सी एल थ्री आपने यूज किया था वहां पे पी सी एल फाइव भी आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर पी सी एल फाइव आप साथ में यूज कर लोगे तो क्या करेगा, ये भी Alkyl हैलाइड बनाता है, तो आपको are x बना देना है। साथ में जब एक सी एल यहाँ पे इसके साथ आ गया और यहाँ से OH बाहर हुआ तो इसका एक सी एल एक H के साथ एच सी एल बना लेगा। अब बच गया तीन सी एल, तो थ्री सी एल एक P और एक O मिलके बनाता है P O C L three, ठीक है। ये इसका बाई प्रोडक्ट है और यही दोनों इस बार के नीट में पूछा हुआ था कि जब इनका रिएक्शन कराते हैं तो किसका कौन सा बाई प्रोडक्ट आता है, ठीक है। चलिए अगला रिएक्शन है, इसी एल्कोहल का रिएक्शन हम लोग कर सकते हैं S O C L two के साथ। जब S O C L two के साथ इसको ट्रीट करोगे तो ये क्या करेगा, OH को हटा के यहाँ पे हेलोजन लगाएगा, तो यहाँ पे भी आपको आर सी एल मिल जाएगा। साथ में इसका जो बाई प्रोडक्ट आता है उसमें आ जाएगा एस ओ टू और साथ में एच सी एल, ठीक है। तो यहाँ से इस रिएक्शन से एक रीजनिंग प्रॉब्लम पूछता है, आपसे पूछेगा सबसे पहले एक प्रॉब्लम की एल्कोहल से Alkyl हैलाइड बनाने का बेस्ट मेथड कौन सा है, तो उसमें आपको यही लिखना है, ठीक है। तो अब दूसरा आपसे पूछेगा कि ये बेस्ट मेथड क्यों है, तो उसका आंसर क्या है इसको समझ लीजिए। इस रिएक्शन को हम लोग कराते हैं सॉल्वेंट पिरिडीन के प्रेजेंस में, ठीक है। तो जो यहाँ पे बाई प्रोडक्ट मिलता है उसमें एक एस ओ टू मिलता है और एक एच सी एल, और दोनों होते हैं गैस। जब गैस होंगे तो क्या हो जाएंगे, रिएक्टिंग मिक्सचर से ये आसानी से स्केप हो जाते हैं, इसलिए आपको जो प्रोडक्ट मिलता है आर सी एल वो बिल्कुल प्योर फॉर्म में मिलता है। आपको अलग से कोई टेक्निक यूज करके इसको फिर से प्यूरिफाई नहीं करना है। That's why this reaction is the best method for the preparation of alkyl halide, because alkyl halide produced in this method is completely pure. इसलिए हम लोग सल्फ्यूरिल क्लोराइड को यूज करते हैं for the preparation of alkyl halide, ठीक है। इसके अलावा आप एल्कोहल का रिएक्शन करा सकते हो रेड फास्फोरस के साथ in presence of any halogen. जब रेड फास्फोरस के साथ कोई हेलोजन यूज करोगे तो ये भी यही काम करेगा, OH को हटा के यहाँ पे हेलोजन लगा देता है।
ठीक है, ये भी एक मेथड हो गया हेलोजन को अटैच करने का। इसके साथ आप यूज कर सकते हो कोई भी एल्कोहल, और रिएक्शन में आपको यूज करना है K I along with H three P O four. ठीक है, जब के आई यूज करते हो फास्फोरिक एसिड के प्रेजेंस में तो ये क्या करता है, O H को हटा के वहां पे आयोडीन लगाता है। ये मिल गया आपको आर आई। तो केवल यही एक मेथड ऐसा है जिसमें आप आयोडीन लगा सकते हो, मतलब हेलोजन आयोडीन यूज कर सकते हो। अदरवाइज इसके ऊपर जितने भी रिएक्शंस हैं वहां पे केवल आपको यूज करना है या तो क्लोरीन या फिर ब्रोमीन। ठीक है, आयोडीन और फ्लोरीन को हम लोग डायरेक्ट कम अटैच करा पाते हैं। ठीक है, ये हो गया इसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन जिसमें हम लोग एल्कोहल को यूज करके इस तरीके से Alkyl हैलाइड बनाते हैं। अब चलिए इसके बाद हम दूसरे रिएक्शन पे आएंगे जिसमें आपको इनिशियल जो रिएजेंट है उसको एल्कोहल की जगह कुछ और लेना है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दूसरा जो यहाँ पे हम मेथड यूज करेंगे इसके प्रिपरेशन के लिए वो होगा फ्रॉम हाइड्रोकार्बन। अब हाइड्रोकार्बन में आपके पास एल्केन, एल्कीन, एल्काइन सब होता है। तो यहाँ पे कुछ Alkyl हैलाइड आपको बनाना है नॉर्मल एल्केन से और कुछ बनाना है एल्कीन से, इसलिए इन दोनों को हम लोगों को अलग अलग डिस्कस करना है। तो सबसे पहला यहाँ पे रिएक्शन होगा फ्रॉम एल्केन। तो एल्केन में क्या होगा, कोई भी आपके पास हाइड्रोकार्बन होगा, इसका रिएक्शन कराना है हेलोजन के साथ इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट। तो जैसे सनलाइट को यूज करोगे तो ये क्लोरीन क्या करेगा, इस हाइड्रोकार्बन से एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा। तो यहाँ बन जाएगा C H three C L और एक H और एक C L H C L के फॉर्म में बाहर हो जाएगा। ठीक है, अगर ये आपका हाइड्रोकार्बन होता कुछ इस तरीके का, तो आपको प्रोडक्ट क्या बनाना था सनलाइट के प्रेजेंस में, एक सी एच थ्री ऐसे छोड़ देते और दूसरे वाले पे हम हेलोजन लगा देते। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज समझ लीजिए, अगर आपके पास कोई हाइड्रोकार्बन ऐसा होगा जिसमें अलग अलग टाइप के होंगे हाइड्रोजन, तो जितने अलग अलग टाइप के हाइड्रोजन होंगे उतने अलग अलग टाइप के प्रोडक्ट बनते हैं, इसलिए आपको प्रोडक्ट में मिक्सचर मिलता है Alkyl हैलाइड का। अब इस वाले रिएक्शन में क्या है, दोनों जो कार्बन है उनका नेचर एक जैसा है, इसलिए आपको प्रोडक्ट केवल एक ही बनाना था, इसलिए हमने एक प्रोडक्ट बनाया है, क्योंकि जो नेचर इस हाइड्रोकार्बन का है वही नेचर इस वाले ग्रुप का भी है, means both the methyl group are similar. तो अगर आपको कोई भी चेन दे दिया जाए और वहां पूछ ले कि कितने प्रोडक्ट आएंगे, जब हम कराएंगे इसका chlorination in presence of sunlight, आपको वहां पे चेक करना है कि कितने अलग अलग टाइप के वहां पे हाइड्रोजन प्रेजेंट है। जितने अलग अलग टाइप के हाइड्रोजन प्रेजेंट होंगे उतना ही आपको प्रोडक्ट बोल देना है। जैसे अगर आपको लिखना होगा C H three C H two C H three और इसका रिएक्शन सी एल टू के साथ कराएंगे इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट और आपसे पूछ ले कितने प्रोडक्ट आएंगे, तब आपको चेक कर लेना है यहाँ पे कितने अलग अलग टाइप के कार्बन हैं या फिर कह लो अलग अलग टाइप के हाइड्रोजन। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये वाला जो कार्बन है और ये वाला जो कार्बन है दोनों का नेचर एक जैसा है, क्योंकि इसका जो एटमॉस्फेयर है वो सी एच टू के साथ बाइंड होने का है, इसका भी जो एटमॉस्फेयर है वो सी एच टू के साथ बाइंड होने का है, मतलब दोनों एक जैसे हैं। तो इसमें केवल एक पे ही आप क्लोरीन लगा सकते हो क्योंकि दोनों का मतलब सेम। तो एक प्रोडक्ट तो आएगा यहाँ से, और जो ये सी एच टू है इसका जो नेचर है इस सी एच थ्री के नेचर से अलग है, इसलिए एक प्रोडक्ट आपको यहाँ से मिलेगा। तो कुल कितने प्रोडक्ट मिल जाएंगे, दो। तो एक प्रोडक्ट आप लिखोगे C H three C H two फिर सी एच टू के साथ सी एल प्लस दूसरा मिल जाएगा C H three C H पे सी एल और सी एच थ्री। आपको मैं एक बार फिर बता देता हूं, इस वाले पे आप चाहे अटैच करो इस हैलोजन को, चाहे इस वाले पे, प्रोडक्ट सेम आएगा, इसलिए इन दोनों में से किसी एक को ही यूज करना है और प्रोडक्ट आपको एक ही काउंट करना पड़ेगा। और दूसरा वाला हो गया जो हमने यहाँ बीच में लगाया हुआ। अब ऐसे एक दूसरा एग्जाम्पल देख लो, अगर हमने लिख दिया यहाँ पे C H three C H C H three C H two and C H three, इसका रिएक्शन कराया सी एल टू के साथ इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, और आपसे पूछ लिया कितने प्रोडक्ट आएंगे, तब आपको चेक कर लेना है यहाँ पे कितने अलग अलग टाइप के कार्बन हैं या फिर अलग अलग टाइप के हाइड्रोजन। और अलग अलग टाइप डिस्कस करने के लिए आपको बस चेक कर लेना है कि उसकी सराउंडिंग कैसी है। अगर किसी कार्बन की सराउंडिंग एक जैसी दिखेगी तो उसको आपको सेम कंसीडर कर लेना है। तो अब यहाँ देखिए, ये आपका सी एच थ्री ग्रुप है, ये भी सी एच थ्री ग्रुप है और ये भी सी एच थ्री ग्रुप है। तो इन दोनों सी एच थ्री ग्रुप का जो एटमॉस्फेयर है वो एक जैसा है, क्योंकि ये भी सी एच के साथ बाइंड है, ये भी सी एच के साथ बाइंड है और दोनों फिर C H two C H three से बाइंड, इसलिए यहाँ पे एक प्रोडक्ट आएगा। ये वाला जो सी एच थ्री है उसका नेचर इन दोनों सी एच थ्री से अलग है क्योंकि ये सी एच टू के साथ बाइंड है, इसलिए एक प्रोडक्ट यहाँ से आएगा, तो दो हो गए। तीसरा प्रोडक्ट आएगा यहाँ से, चौथा प्रोडक्ट आएगा यहाँ से, तो कुल यहाँ पे चार प्रोडक्ट आएंगे, मतलब ये चार Alkyl हैलाइड का मिक्सचर देगा। तो इस तरीके से आपसे प्रॉब्लम पूछा जाता है कि किसी आपको चेन को देके बोलेगा यहाँ पे कितने अलग अलग टाइप के कार्बन हैं या अलग अलग टाइप के हाइड्रोजन हैं, या फिर पूछेगा इसका जब सनलाइट प्रेजेंस में हम क्लोरिनेशन या ब्रोमिनेशन कराएंगे तो कुल कितने अलग अलग प्रोडक्ट आएंगे। ठीक है, तो ये पहला हो गया प्रिपरेशन, जब हाइड्रोकार्बन से हम करते हैं तो एल्केन से। अब दूसरा हम लोगों को पढ़ना है एल्कीन से, तो चलिए एल्कीन से देख लेते हैं। तो दूसरा यहाँ पे है फ्रॉम एल्कीन। अब एल्कीन में क्या होगा, अगर आपने एल्कीन को लिया हुआ है सिमेट्रिकल और इसका रिएक्शन आप करा देते हो किसी भी हेलो एसिड के साथ, मतलब एच एक्स के साथ, तो यहाँ पे होगा क्या, एक का डबली बॉन्डेड कार्बन पे आपको हेलोजन भेज देना है और एक पे हाइड्रोजन भेज देना है और इसको सिंगल बॉन्ड कर देना होगा, तो आ जाएगा C H three C H two और हेलोजन, इस तरीके से। तो अब ऐसे एक दूसरा सिमेट्रिकल हम ले लेते हैं, जैसे C H three C H double bond C H and C H three.
अब इसका रिएक्शन कराना है एच सी एल के साथ, तो ये भी जब सिमेट्रिकल होगा तो दोनों डबली बॉन्डेड कार्बन एक जैसे नेचर के होंगे, तो आप किसी पे भी आप हाइड्रोजन और किसी पे भी आप हेलोजन भेज सकते हो। और ये सिंगल बॉन्ड कर दोगे तो प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, ये पहला सी एच थ्री ऐसे ही रहेगा, दूसरे वाले सी एच को हमने सी एच टू बना दिया। अब अगले डबली बॉन्डेड कार्बन पे आपको हेलोजन लगाना पड़ेगा और अगला जो सी एच थ्री होगा वो ऐसे ही रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से प्रोडक्ट आता है। तो जब आपके पास यहाँ सिमेट्रिकल होगा तो कोई ऑप्शन नहीं है, ना तो कोई आपको सिलेक्शन करना है, आप एक पे हाइड्रोजन एक पे हेलोजन लगा दो, तो किसी भी यहाँ पे डबली बॉन्डेड कार्बन पे हाइड्रोजन और हेलोजन आप लगा सकते हो, कोई आपके पास चॉइस नहीं। लेकिन अगर ये हुआ अनसिमेट्रिकल, ठीक है, जैसे अगर ये इस तरीके से हुआ और इसका रिएक्शन आपने करा दिया किसी भी हेलो एसिड के साथ, तो अब आपके पास यहाँ पे चॉइस है, क्योंकि दोनों डबली बॉन्डेड कार्बन अब एक जैसे नहीं, और जब एक जैसे नहीं होंगे तो आपको यहाँ पे अगर प्रोडक्ट लिखना होगा तो दो अलग अलग तरीके के प्रोडक्ट आएंगे, जिसमें से एक ही प्रोडक्ट सही है। तो अब इसको आपको सेलेक्ट करने के लिए पढ़ना होता है मार्कोनिकॉफ्स रूल। और मार्कोनिकॉफ्स रूल के अकॉर्डिंग होता क्या है कि जब किसी भी डबली बॉन्डेड कार्बन के ऊपर कोई एडिशन करने आते तो जिसको ऐड करना होता है उसका जो नेगेटिव वाला पार्ट होता है वो हमेशा उस कार्बन पे जाता है जहां पे कार्बन पे हाइड्रोजन का काउंट कम रहता है, ठीक है। Means negative part always move to that carbon which has less number of hydrogen. तो अब हाइड्रोजन कहाँ आएगा, दूसरे वाले पे आएगा, ये तो फिक्स। तो इसका प्रोडक्ट क्या आएगा, C H three C H पे सी एल आएगा और ये हो जाएगा सी एच थ्री। अब अगर कोई लिखते हैं कि नहीं हम ऐसा नहीं लिखेंगे, हम इस वाले पे भेजेंगे हाइड्रोजन को, तो प्रोडक्ट लिखेगा इस तरीके से और फिर ये आंसर आपका गलत हो जाएगा। तो हमेशा जब आपके पास सिमेट्रिकल एल्कीन होगा तो मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो करना है, मतलब नेगेटिव पार्ट को उसी कार्बन पे भेजना होगा जहां पे हाइड्रोजन कम होगा, ठीक है। चलिए अब इसी अनसिमेट्रिकल एल्कीन का रिएक्शन अगर आप कराते हो एच बी आर के साथ, मतलब हेलो एसिड के साथ, लेकिन यहाँ पे पेरोक्साइड हम लोग यूज कर लेंगे साथ में, तब क्या होगा, ये एंटी मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो करता है। और एंटी मार्कोनिकॉफ रूल में क्या हो जाएगा, इस हेलो एसिड का जो नेगेटिव पार्ट है मतलब बी आर, वो उस कार्बन पे जाएगा जहां पे हाइड्रोजन ज्यादा होता है, इसलिए इसका जो प्रोडक्ट होगा आपको क्या लिखना पड़ेगा, C H three C H two C H two और बी आर, क्योंकि जब इस पे बी आर आएगा तो इस वाले डबली बॉन्डेड पे आपको हाइड्रोजन भेजना है। एक बार फिर बता दूं, अगर यहाँ पे कोई हेलो एसिड आप यूज करते हो विदाउट पेरोक्साइड, तब ये मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो करता है, मतलब इसका जो नेगेटिव पार्ट होगा वो उस कार्बन पे जाएगा जहां पे हाइड्रोजन कम होगा।
लेकिन अगर आप इसी हेलो एसिड को यूज करते हो पेरोक्साइड के प्रेजेंस में, फिर वो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो करेगा and then the negative part of the halo acid move to those carbon which contain more number of hydrogen. इस तरीके से प्रोडक्ट यहाँ पे पेरोक्साइड के प्रेजेंस की वजह से बदलता है। अब एक चीज और आप याद रखना कि जब आप यूज करोगे एंटी मार्कोनिकॉफ रूल, मतलब रिएक्शन कराओगे पेरोक्साइड के प्रेजेंस में, तो जो हेलो एसिड आप यूज करोगे वो केवल एच बी आर होगा, ठीक है। आप यहाँ पे H C L, H I ये सब यूज नहीं करोगे। लेकिन अगर आपने मार्कोनिकॉफ रूल यूज किया है तो उसमें आप H B R, H C L, H I कुछ भी यूज कर सकते हो, सब चलेगा। चलिए एक रिएक्शन इसका और देख लेते हैं, फिर हम लोग आगे चलेंगे। जैसे ये हमारे पास है बेंजीन रिंग, यहाँ पे लिखा हुआ है C H double bond C H two. अब इसका रिएक्शन कराना है एक बार हम लोगों को एच बी आर के साथ विदाउट पेरोक्साइड और एक बार एच बी आर के साथ विद पेरोक्साइड, तो दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा? जब एच बी आर से रिएक्शन कराएंगे विदाउट पेरोक्साइड तो आपको यूज क्या करना है, मार्कोनिकॉफ रूल, मतलब इसके नेगेटिव पार्ट को उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे भेजना है जहां पे हाइड्रोजन कम है। तो प्रोडक्ट आ जाएगा कौन सा, बेंजीन के ऊपर सी एच पे बी आर आ जाएगा और ये हो जाएगा सी एच थ्री। और जब पेरोक्साइड यूज हो जाएगा फिर anti Markovnikov rule use करना है, मतलब इसका नेगेटिव पार्ट उस कार्बन पे भेजना है जहां पे हाइड्रोजन होगा ज्यादा। तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे बेंजीन, उसके ऊपर ये सी एच टू हो जाएगा और ये सी एच टू के साथ बी आर, ठीक है। ये आप रिएक्शन याद रखोगे। ये प्रिपरेशन हो गया हाइड्रोकार्बन से। अब अगला आपको प्रिपरेशन करना है हैलाइड एक्सचेंज रिएक्शन के थ्रू। चलिए तो उस पर चलते हैं हम लोग। तो मैं आपको फिर बता दूं, जो एल्काइल फ्लोराइड और एल्काइल आयोडाइड है, ये दोनों हाईली अनस्टेबल होते हैं, इसलिए नेचर में बहुत ज़्यादा पाए नहीं जाएंगे, इसलिए इनका प्रिपरेशन भी थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसलिए नेचर में मोस्टली आपको क्लोराइड और ब्रोमाइड मिलते हैं। तो आपको फ्लोराइड और आयोडाइड अगर बनाना होता है तो आप कोई भी यूज कर लेते हो क्लोराइड या फिर ब्रोमाइड, और इसी के ब्रोमीन या फिर क्लोरीन को आप एक्सचेंज कर देते हो, या तो आयोडाइड से या फिर फ्लोराइड से, तो फिर आपका बन जाता है एल्काइल फ्लोराइड और आयोडाइड, ठीक है। इसी को हम लोग हैलोजन एक्सचेंज बोलते हैं। तो जब आपके पास कोई भी एल्काइल हैलाइड होगा और इसका रिएक्शन आप करा दोगे एन ए आई के साथ in presence of acetone, तो एन ए आई यूज करोगे तो क्या करेगा, ये हैलोजन को हटा के यहाँ पे आई लगाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको एल्काइल आयोडाइड मिल जाता है। दूसरा, आपके पास कोई भी एल्काइल हैलाइड है, इसका रिएक्शन करा दो कोई भी फ्लोरीन कंटेनिंग कंपाउंड के साथ, तो इसमें हम लोग सिल्वर फ्लोराइड यूज कर लेते हैं, या फिर आप मरकरी का फ्लोराइड यूज कर सकते हो, या फिर आप कैल्शियम का फ्लोराइड यूज कर सकते हो, या फिर आप एंटीमनी का फ्लोराइड यूज कर सकते हो, कुछ भी यूज कर लो। ये क्या करेगा, यहाँ से हैलोजन को रिप्लेस करके यहाँ पे फ्लोरीन लगाता है, ठीक है। तो ये जो दोनों रिएक्शन है दो अलग अलग नेम रिएक्शन है, तो इनको आपको याद रखना है।
तो जहां पे फ्लोरीन को आप रिप्लेस करते हो उसको हम लोग बोलते हैं स्वार्ट रिएक्शन, और जहां पे आप आयोडाइड लगाते हो उसको हम लोग बोलते हैं फिंकेलस्टीन रिएक्शन। ये दोनों रिएक्शन याद रखोगे। इसका जो साइज है आयोडीन का बड़ा है, इसलिए इसका नाम भी बड़ा है, याद रखना आपको, फिर ये कंफ्यूज नहीं होगा। छोटे साइज वाले का जो नाम है वो छोटा नाम है, बड़े साइज वाले का नाम बड़ा है। आयोडीन का रिप्लेसमेंट होगा तो उसको फिंकलस्टीन रिएक्शन बोलना है, और जब फ्लोराइड आप बनाओगे तो उसको आपको स्वार्ट रिएक्शन बोलना है। ठीक है, चलिए इसी में एक रिएक्शन और पढ़ लेते हैं हम लोग। From silver salt of fatty acid, कोई भी आपके पास फैटी एसिड होगा उसका सिल्वर साल्ट यूज करोगे तो उससे भी आप Alkyl हैलाइड बना सकते हो। कैसे? सबसे पहले कोई एसिड लिखते हो तो आप कैसे लिखते हो, R C O O H. अब इसका सिल्वर साल्ट बनाना है तो हाइड्रोजन की जगह पे सिल्वर आ जाएगा, इसका सिल्वर साल्ट होगा सी ओ ओ ए जी। इसी को यूज कर लेना है और इसका रिएक्शन आपको कराना है बी are to के साथ in presence of C C L four. जब इसको यूज करते हो तो ये करता क्या है, इसको बाहर कर देगा सी ओ टू के फॉर्म में, इस ए जी को एक ए जी बी आर के फॉर्म में बाहर कर देगा और आर के साथ अटैच हो जाता है हेलोजन। इस तरीके से आपको मिल जाता है Alkyl हैलाइड। ठीक है, तो इसमें आप ब्रोमीन की जगह क्लोरीन भी यूज कर सकते हो। तो जो भी आपको प्रोडक्ट बनाना होगा उसके हिसाब से हम लोग प्रोडक्ट यहाँ पे बना लेते हैं। ये तो हो गए कुछ मेथड जिनको यूज करके हम लोग Alkyl हैलाइड बनाते हैं। ठीक है, तो जो भी रिएक्शन हमने यहाँ पे पढ़ा है उसी पे बेस्ड कुछ रिएक्शन लिख लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग चलेंगे प्रॉपर्टीज पे। तो कुल यहाँ पे छह रिएक्शन लिखे गए हैं जिनको हम लोगों को कंप्लीट करना है। तो पहले में आपके पास एक एल्कीन है जिसका रिएक्शन कराना है एच बी आर परऑक्साइड के साथ। जब एच बी आर परऑक्साइड आ गया तो आपके दिमाग में आ गया होगा कि एंटी मार्कोनिकॉफ रूल यूज करना है, मतलब नेगेटिव पार्ट को उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे डालना है जहां पे हाइड्रोजन ज्यादा होगा। तो इसका प्रोडक्ट आ जाएगा C S three C S two, ये सी एस टू हो जाएगा, ये सिंगल बॉन्ड हो जाएगा और सी एस टू के साथ आ जाएगा बी आर. दूसरे में आपके पास एल्कोहल है, उसका reaction S O C L two के साथ कराना है। ये करता क्या है, एल्कोहलिक ग्रुप को हटा के यहाँ पे हेलोजन लगाएगा, आपको यहाँ पे हेलोजन लगा देना है। तीसरे वाले में हमने यहाँ पे एल्काइल ब्रोमाइड लिया हुआ है और इसका रिएक्शन करा दिया है एन ए आई एसीटोन के साथ। ये आपका जो रिएक्शन है वो कौन सा है, फिंकलस्टीन रिएक्शन है, जो आयोडाइड को यूज करके एक्सचेंज कर देगा ब्रोमीन को, इसलिए प्रोडक्ट में आपको लिख देना है C S three C S two और आई। चौथे वाले में आपके पास एल्कीन है और इसका रिएक्शन एच बी आर के साथ है। यहाँ पर ऑक्साइड दिख नहीं रहा है, मतलब कि आपको यूज कर लेना है मार्कोनिकॉफ रूल। तो उसमें ब्रोमीन को आपको लगाना है उस कार्बन पे जहाँ पे हाइड्रोजन होगा कम, तो जो प्रोडक्ट होगा वो आपका मिल जाएगा बेंजीन रिंग के साथ, सी एच पे आ जाएगा बी आर और ये हो जाएगा सी एस थ्री।
अगला वाला जो रिएक्शन है ये बड़ा कंफ्यूजिंग सा है क्योंकि इस टाइप के आपके पास दो रिएक्शन होते हैं। तो पहला रिएक्शन, जब आप बी are to use कर सकते हो किसी एल्कीन के साथ in presence of C C L four, आपको यहाँ पे एडिशन रिएक्शन शो करना होता है, मतलब दोनों जो बी आर होंगे वो डबली बॉन्डेड कार्बन पे आएंगे और ये सिंगल हो जाएगा बॉन्ड, यानी कि दोनों डबली बॉन्डेड कार्बन पे एक एक बी आर आपको अटैच करा देना है, ठीक है। लेकिन इसी में कभी कभी क्या होता है, बी are to के साथ यहाँ पे सी सी एल फोर नहीं रहेगा, इसके साथ यहाँ पे लिखा रहता है सनलाइट। तो जब बी are to के साथ रिएक्शन होगा सनलाइट के प्रेजेंस में, फिर आपको एडिशन रिएक्शन शो नहीं कराना है, फिर वो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करेगा। और आपको करना क्या होगा उस कंडीशन में, जो डबली बॉन्डेड कार्बन का नेक्स्ट वाला कार्बन है यहाँ पे आपको लगा देना है हेलोजन, ठीक है, क्योंकि वहां से हाइड्रोजन हटेगा। तो आपको जो प्रोडक्ट बनाना होगा फिर क्या बन जाएगा, ये डबली बॉन्डेड ऐसी रहेगा, यहाँ पे आपको बी आर लगा देना है, ठीक है। और जब हम लोग सनलाइट के प्रेजेंस में हेलोजिनेशन यूज करते हैं तो याद रखना ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को फॉलो करता है, और फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को जो फॉलो करेगा तो यहाँ पे जो फ्री रेडिकल आप बनाओगे वो ज़्यादा स्टेबलाइज स्ट्रक्चर बनेगा, इसलिए हम लोग प्रोडक्ट ये वाला बनाते हैं। अगला है, जब इसका रिएक्शन कराओगे एच आई के साथ तो ये भी हेलो एसिड है विदाउट पेरोक्साइड, तो क्या करेगा ये मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो करेगा। तो इसके नेगेटिव पार्ट को उसी डबली बॉन्डेड कार्बन पे भेजना है जहां पे हाइड्रोजन कम होगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे चेक कर लो कि वो डबली बॉन्डेड दोनों कार्बन कौन कौन से हैं। तो एक यहाँ पे डबली बॉन्डेड कार्बन ये वाला है और एक डबली बॉन्डेड कार्बन ये वाला है, ठीक है। तो इसका जो बॉन्ड है कंप्लीट हो चुका है मिथाइल ग्रुप से, यहाँ पे एक हाइड्रोजन अभी प्रेजेंट होगा। तो मार्कोनिकॉफ रूल में आई को कहाँ भेजना होगा, जहाँ पे हाइड्रोजन कम होगा, मतलब इसी वाले कार्बन पे, तो यहीं पे आपको आई लगाना है। इस रिएक्शन में बहुत सारे बच्चे गलती कर देते हैं, वो दूसरे वाले पे लगा देते हैं, दूसरे वाले पे नहीं लगाना है आपको। ये डबल बॉन्ड हट जाएगा, इस पे एक सी एस थ्री पहले से था, अब आई आ जाएगा, इस वाले पे हाइड्रोजन आ जाएगा। तो हाइड्रोजन आप दिखाओ ना दिखाओ फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि और बाकी कार्बन का हाइड्रोजन यहाँ पे शो नहीं किया गया है। तो इस तरीके से ये प्रोडक्ट आ जाता है। ये हो गया इसका प्रिपरेशन। अब हम नेक्स्ट वीडियो में आएंगे तो इसकी प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए आते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। Thank you.